आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि cartilaginous fishes की स्किन पे हमें गिवन ऑप्शंस में से किस तरह के स्केल्स मिलेंगे। तो cartilaginous फिश की अगर बात करते हैं, ये तो हमें पता है कि सभी फिशेस को हमने पाइसिस नाम के एक ग्रुप में प्लेस किया हुआ है वर्टिब्रेट्स के अंदर, लेकिन इसमें भी फर्दर दो क्लासेस होती हैं, जिसमें एक होती है cartilaginous fishes की और दूसरी होती है बोनी फिशेस की। तो जिन फिशेस में जो एंडोस्केलेटन है वो कार्टिलेज का बना होता है, उन्हें हम cartilaginous फिश कहते हैं या कॉन्ड्रिक्थिस क्लास में प्लेस करते हैं, जबकि बोन से बने हुए एंडोस्केलेटन वाली फिशेस को हम ऑस्टिक्थिस क्लास में प्लेस करते हैं। अब इन दोनों के बीच में कई सारे कैरेक्टरिस्टिक डिफरेंसेस होते हैं, जैसे कि कॉन्ड्रिक्थिस के पास एयर ब्लैडर या स्विम ब्लैडर जो बोनी फिश के पास होता है वो इनमें नहीं होता, जिसकी हेल्प से बोनी फिशेस पानी में एक ही लेवल पे बिना स्विम किए, बिना एनर्जी खर्च किए काफ़ी देर तक रह सकती हैं, जबकि cartilaginous fishes ऐसा नहीं कर सकती। उसी तरह से बोनी फिशेस में जो इनकी गिल्स होती हैं वो ऑपरकुलम नाम के एक कवर से कवर्ड होती हैं, जबकि हमें cartilaginous fishes में गिल्स का ये कवर नहीं मिलता है। माउथ की अगर पोजीशन देखें तो बोनी फिशेस में माउथ टर्मिनल होता है, यानी जो हेड है उसके बिल्कुल एंटीरियर पोर्शन में आगे की तरफ खुलेगा, जबकि cartilaginous fishes का माउथ वेंट्रल होता है, थोड़ा नीचे की तरफ खुलता है। Cartilaginous fishes जनरली हमें मरीन हैबिटेट में मिलती हैं, यानी सी में रहती हैं, और मोस्टली इसमें हमें बहुत सारी प्रेडेशियस फिशेस मिलती हैं जो कि दूसरे अपने से छोटे ऑर्गेनिजम्स पे प्रे करती हैं या कार्निवोरस होती हैं। तो इनके पास पावरफुल जॉज होते हैं ताकि ये अपने प्रे को पकड़ के रख सकें। और इसके अलावा इनका अगर कैरेक्टरिस्टिक डिफरेंस देखें कॉन्ड्रिक्थिस के साथ, तो इनके स्केल्स में होता है, इनकी जो स्किन होती है, क्योंकि ये फिशेज में आ रही हैं तो उस पर स्केल्स तो प्रेजेंट होंगे ही, तो प्लेकॉइड स्केल्स हमारी cartilaginous फिश के कैरेक्टरिस्टिक होते हैं, जबकि जो साइक्लॉइड और टिनॉइड स्केल्स हैं ये दोनों तरह के हमें बोनी फिशेज या ऑस्टिक्थिस में मिलेंगे। तो यहाँ पर क्योंकि cartilaginous fishes की बात कर रहे थे तो कॉन्ड्रिक्थिस में हमें प्लेकॉइड टाइप के स्केल्स मिलेंगे और इनके जो पावरफुल जॉज होते हैं उसमें जो दांत हैं वो भी इन्हीं मॉडिफाइड प्लेकॉइड स्केल्स के ही बने होते हैं। तो ऑप्शन डी यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाएगा।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।